फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, पंचांग बताएंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटके में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 2 अगस्त 2022, सावन शुक्ल पंचमी पर चंद्रमा कन्या राशि और उत्तरा फागुनी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा 7, लकी कलर रहेगा ग्रे, लकी डायरेक्शन रहेगी ईशान। राहु काल जो रहेगा वो रहेगा शाम को 3 बजे से 4:30 बजे तक का। रवि योग रहेगा शाम को पाँच बजकर उनतीस मिनट से लेकर अगले दिन सुबह पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को 5:30 बजे से लेकर 7:30 बजे तक का। विशेष क्या है, शिव योग है, नाग पंचमी का महापर्व है और मंगला गौरी, तीसरा मंगला गौरी व्रत है। तो चलिए अब आपको बताते हैं हमारा जो स्पेशल उपाय है वो भी नाग पंचमी से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको कैसे पारिवारिक जीवन आपका खुशा-, खुशहाल रहेगा, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर 1 मेष यानी एरीज के साथ में कोई बुरी खबर मिल सकती है, ऐसे योग हैं। कारोबारी निर्णय सतर्कता से लें, अचानक धन लाभ के योग हैं, संतान की चिंता रहेगी, भाषा पर थोड़ा नियंत्रण रखें। उपाय ये करें कि बरगद के नीचे तेल का दीपक करें। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। आय के स्रोत मिलेंगे, घर की चिंता से परेशान रहेंगे, घरेलू काम में भागदौड़ रहेगी, निवेश से लाभ होगा, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा। उपाय ये करें कि सूखा धनिया के दाने तिजोरी में रखें। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। बड़े सौदों से लाभ होगा, संपत्ति के काम में लाभ मिलेगा, आर्थिक लाभ के योग हैं, छात्र सफल रहेंगे, कुंवारों को विवाह के प्रस्ताव मिलेंगे। उपाय ये करें कि मिश्री का सेवन करें। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। शाम में घूमने फिरने जाएंगे, नौकरी पेशा को लाभ होगा, काम में लापरवाही से बचें, उम्दा खाने का मज़ा लेंगे, नए काम सीखने में रुचि रहेगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब कन्या को हरी सब्जी दान करें। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। थोड़ी सुस्ती रहेगी, धन लाभ के योग हैं, यात्रा सफल रहेगी, फैसला लेना थोड़ा सा मुश्किल होगा, घरेलू माहौल शांत रहेगा, काम में सतर्क रहें। उपाय ये करें कि जेब में हरे रंग का पेन रखें।
छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। रोजगार में सफलता मिलेगी, प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, कार्यक्षेत्र में मेहनत करेंगे, कीमती चीज़ें संभाल कर रखें, बुजुर्गों की सेहत बिगड़ेगी। उपाय ये करें कि कलाई पर हरा धागा बांधें। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। नई कारोबारी योजना बनाएंगे, सरकारी काम में लाभ होगा, कारोबारी शत्रुओं से सतर्क रहें, परिजनों से मतभेद रहेगा, खान पान काबू में रखें। उपाय ये करें कि किसी धर्मस्थल में मिश्री चढ़ाएं। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सेहत पर ध्यान दें, धन लाभ के योग हैं, शत्रुओं पर जीत मिलेगी, खास काम में कुछ विलंब होगा, जीवन साथी की सलाह से बड़ा लाभ होगा। उपाय ये करें कि गाय को हरी घास खिलाएं। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। लोग व्यवहार से खुश रहेंगे, संतान से खुशखबरी मिलेगी, लाभ के मौके मिलेंगे, सामाजिक काम सफल रहेंगे, शाम में पार्टी एंजॉय करेंगे। उपाय ये करें कि जेब में पाँच रुपये का सिक्का रखें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। यात्रा के योग हैं, निवेश से लाभ होगा, सतर्कता से आर्थिक निर्णय लें, कारोबारी विस्तार की योजना बनाएंगे, प्रेम प्रसंग में सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर सूखा धनिया चढ़ाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। खर्चों में वृद्धि होगी, विवाद से बचें, दुर्घटना के योग हैं, काम में जोखिम ना लें, बुजुर्गों की सलाह से लाभ होगा, भाई बहन से संबंध सुधरेंगे। उपाय ये करें कि किसी पेड़ पर सूखा धनिया के दाने चढ़ाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। झूठ बोलने से बचें, माता की सेहत चिंतित करेगी, दफ्तर में काम की अधिकता रहेगी, शाम में थकान महसूस करेंगे, शत्रुओं से सतर्क रहें। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा में घी का दीपक करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो पारिवारिक जीवन को खुशहाल बनाएगा। देखिए खास दिन है, सावन की पंचमी है, नाग पंचमी का पर्व है और इस दिन रवि योग भी है, विशेष और शिव योग बन रहा है। ऐसे में आप शिवालय जाकर शिवलिंग और नागदेव का पूजन करें और लड्डू पर पांच लौंग लगाकर शिवालय में नागदेव पर चढ़ाएं। इससे पारिवारिक जीवन जो है वो आपका खुशहाल बनेगा। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम सर्पेशाय नमः। आश्वस्त करता हूँ आपका पारिवारिक जीवन खुशहाल बनेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।